Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Bhabha Atomic Research Centre BARC Mysuru का तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल के आया था स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी टू पोस्ट पर, इसका रिटन टेस्ट का डेट डिक्लेयर हो गया है और शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का भी लिस्ट पब्लिश हो गया है। तो जो भी स्टूडेंट रिटन टेस्ट देने के लिए एलिजिबल है उसका लिस्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया है। कल इसका अपडेट मैंने आप लोगों को दे दिया था। उसका बाद इसका एग्जामिनेशन डेट का अपडेट आया है, कौन सा तारीख आप लोगों का एग्जामिनेशन होने वाला है। तो अगर आप लोग को नहीं देखा है तो आज आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करके देख सकते हैं आप लोग का कब एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, क्योंकि एग्जामिनेशन जो डेट है तीन स्टेज में होने वाला है, स्टेज वन, स्टेज टू और स्टेज थ्री। स्टेज वन और स्टेज टू का एग्ज़ाम एक ही दिन में होगा, स्टेज थ्री का एग्ज़ाम उसका बाद ही, मतलब उसका नेक्स्ट डे हो जाएगा। तो सभी स्टूडेंट इतना अपडेट शायद आप लोग को मिल गया है, लेकिन आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। तो एडमिट कार्ड आप लोग को मैं आज डाउनलोड करके दिखाऊंगा। मैक्सिमम स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रहा है क्योंकि आपको मालूम ही नहीं कि कैसे आप लोग को एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर आना पड़ेगा और इंस्ट्रक्शन जो दिया गया है एग्जामिनेशन देने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आप लोग को लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग का रिटन एग्जाम होने के बाद ही नेक्स्ट डे आप लोग का स्किल टेस्ट हो जाएगा। आप लोग जानते हैं स्किल टेस्ट में क्या होता है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी आप लोग का साथ साथ हो जाएगा। अगर आप लोग डॉक्यूमेंट्स को सही से लेके नहीं जा जाएंगे तो आप लोग का स्किल टेस्ट नहीं होगा। तो स्किल टेस्ट के लिए आप लोग को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना पड़ेगा, इसके लिए जो इंस्ट्रक्शन आया है, instruction to category two candidate called for exam, इस इंस्ट्रक्शन को डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो को देखिए, तभी आप लोग अपना अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। मैं सभी चीज़ आप लोग को बताऊंगा, नॉट ओनली एडमिट कार्ड, आप लोग को एप्लीकेशन फॉर्म भी लेके जाना पड़ेगा। तो सभी चीज़ मैं बताने वाला हूँ, पूरा वीडियो आप लोग देखिए और वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। आप देख सकते हैं मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया हूं। तो इसमें बोला है जो भी आप लोग का trade electronic mechanic, electrical, carpenter, draughtsman, civil draughtsman, mechanical mason, chemical plant operator, fitter, इन सभी पोस्ट का एग्जामिनेशन होने वाला है। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप लोग को जाना पड़ेगा, ये जो वेबसाइट दिया है recruit dot B A R C dot gov dot in website पर जाना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा तो सभी चीज़ मैं बताऊँगा। उसमें आप लोग को date, venue and reporting time सभी कुछ आप लोग को लिखा रहेगा। क्वेश्चन पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होने वाला है। ओके, तो आप लोग इस इसके लिए जो भी इंस्ट्रक्शन रहता है, जैसे कोई भी कैलकुलेटर या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट लेके नहीं जा सकता है। तो कौन सा कौन सा डॉक्यूमेंट आप लोग को लेके जाना पड़ेगा आप देख सकते हैं। Print out of admit card cum call letter and online application. Online application जो फॉर्म था वो लेके जाना पड़ेगा और जो आप लोग का एडमिट कार्ड है वो दोनों प्रिंट आउट करके लेके जाना पड़ेगा। इसके बाद ओरिजिनल फोटो आईडी कार्ड लेके जाना पड़ेगा, जैसे PAN card, driving licence, voter card, Aadhaar card, service identity card issued by central या स्टेट गवर्नमेंट, ये लेके जाना पड़ेगा। ओके, इसके बाद ओरिजिनल जो भी आप लोग का एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, टेक्निकल क्वालिफिकेशन है, सभी चीज़ आप लोग को ओरिजिनल का साथ जेरोक्स का भी लेके जाना पड़ेगा। जो भी आप लोग को डॉक्यूमेंट लेके जाना है ओरिजिनल आप लोग को लेके जाना है, मस्ट, ये कंपलसरी है। उसका साथ सभी चीज़ का सेल्फ अटेस्टेड करके जेरोक्स भी लेके जाना पड़ेगा। अगर आप लोग कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या ऑटोनोमस या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में काम करते हैं तो आप लोग को नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेकर जाना पड़ेगा। Two copy colour passport photograph लेके जाना पड़ेगा। अगर आप लोग जो भी फॉर्म फिलअप करते रहे, फोटो को अपलोड किया तो वही फोटो लेके जा सकते हैं, तो आप लोग के लिए अच्छा रहेगा। लेकिन अगर नहीं है तो कोई भी फोटो आप लोग लेके जा सकते हैं और इसका कोई भी कारणवश इसका डेट या कोई भी वेन्यू चेंज नहीं हो सकता है। ओके, और इसके लिए एक फॉर्म भी आप लोग को दिया गया है और टीए आप लोग को मिलेगा S C S T candidate को, इसीलिए टीए फॉर्म आप लोग को फिलअप करके लेके जाना पड़ेगा। और एक फॉर्म फॉर्म आप लोग को दिया है, इसमें आप देख सकते हैं आप लोग को क्या क्या क्वेश्चन आएगा स्टेज वन, स्टेज टू में और स्टेज थ्री आप लोग को क्या होगा, ये भी आप लोग को बताया है। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हो टोटली आप लोग को लिस्ट करके दिया है, Duly filled checklist provided at page five. तो ये जो आप लोग को दिया है आप देख सकते हैं print out of online application, caste certificate, E W S certificate अगर आप लोग है, जो भी आप लोग के लिए एलिजिबल है, S S C board certificate and marksheet, इसके बाद trade certificate, H S C board certificate and marksheet, इसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो भी लेके जाना पड़ेगा। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आप, अगर आप लोग के लिए एलिजिबल है वो भी लेके जाना पड़ेगा। स्पोर्ट्स अगर आप लोग कॉम्पिटिशन है तो आप लोग को वो भी स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। तो कौन सा कौन सा चीज़ आप लोग के लिए एलिजिबल है ये पेज आप लोग को प्रिंट आउट करके टिक करके लेके जाना पड़ेगा। इसका बाद मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ एडमिट कैसे आप लोग को डाउनलोड करना पड़ेगा। जो वेबसाइट से आप लोग को एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा वो वेबसाइट आप देख सकते हो ऊपर में आप लोग को दिख रहा है। तो अभी क्या करना पड़ेगा, कोई भी ऑप्शन आप लोग को नहीं दिखा रहा है तो इधर आपको लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ईमेल एड्रेस और पासवर्ड आपको डालना पड़ेगा। अपना जो भी रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस है वो देना पड़ेगा और जो भी पासवर्ड आप सेट किए थे अकाउंट बनाने का टाइम तो वो आपको देना पड़ेगा। इसके बाद आपको कैप्चा देके सबमिट करना पड़ेगा, लॉगिन करना पड़ेगा। मेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आप देख सकते हैं अपना अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। इसके बाद लेफ्ट साइड में टोटल पांच ऑप्शन दिखेगा, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन सेक्शन में आपको क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद सेकंड जो ऑप्शन है लिस्ट माई एप्लीकेशन, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो इधर से आप लोग का कॉल लेटर आप देख सकते हैं मिल जाएगा। जो सेकंड में जो है आप देख सकते हैं बार्क मैसूरू का एडमिट कार्ड है, तो इसमें आप एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट भी कर सकते हैं, प्रिंट एप्लीकेशन ऑप्शन पे क्लिक करके प्रिंट भी कर सकते हैं। ओके, और अगर आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग एडमिट कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कॉल लेटर का ऑप्शन है, तो प्रिंट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप लोग का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये मेरा एडमिट कार्ड है। तो मैं ऐसे आप लोग को फॉर्म फिलअप करके नॉर्मली दिखाया था, तो ऐसे ही अब मेरा एडमिट कार्ड आ गया है। कब इसका एग्जामिनेशन डेट है आप देख सकते हैं, प्रिलिमिनरी टेस्ट का डेट है तेईस दिसंबर और सुबह साढ़े सात बजे इसका रिपोर्टिंग टाइम दिया है। ओके, रिपोर्टिंग टाइम साढ़े सात बजे और एग्जाम टाइम आप देख सकते हैं नौ बजे से इसका होने वाला है। ओके, और क्या क्या क्वेश्चन रहेगा, math science and general awareness से क्वेश्चन रहेगा, इसके एक घंटा टाइम रहेगा। वेन्यू ऐप एग्जामिनेशन आप देख सकते हैं, multipurpose hall R P M colony Hunsur road L Mysuru आप देख सकते हैं। इसमें आपको ये टोटल जो एडमिट कार्ड है, टोटल एडमिट कार्ड को आपको प्रिंट आउट करके लेके जाना पड़ेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं स्टेज टू उसी दिन ही उसी जगह में हो जाएगा और नेक्स्ट डे उसका उसी जगह में आप देख सकते हैं, क्योंकि स्किल टेस्ट का भी जो वेन्यू दिया है वो भी अभी तक नहीं, सॉरी अभी तक ये बताया नहीं कि कहाँ वेन्यू होगा, तो ये आप लोग को बाद में बताया जाएगा जो भी स्टूडेंट सिलेक्टेड होगा स्टेज टू का बाद। तो आप देख सकते हैं स्किल टेस्ट उसका नेक्स्ट डे में होने वाला है। तो मैं ऐसे आप लोग को बता दूँ कि कैसे कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा और इंस्ट्रक्शन क्या रहा। ठीक है, तो वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और ऐसे चैनल को सपोर्ट करते रहना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye.